हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पर। इस वीडियो से हम रेज्यूम करेंगे अपनी mock test की सीरीज़ को, जो कि मैथ्स और Reasoning पे होगी। इसके अलावा चैनल पर समय-समय पर बाकी सब्जेक्ट के भी mock test आते रहते हैं, तो आप उनको भी देख लिया करिए। इससे आपको कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी करने में हेल्प मिलेगी अगर आप lower pcs पे फोकस कर रहे हैं तो। तो चलिए हम लोग इसमें स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है स्टेटमेंट और अजम्पशन का। स्टेटमेंट और अजम्पशन में आपको ये देखना होता है कि जो भी बात बोली गई उसके पीछे का थॉट प्रोसेस क्या था। तो स्टेटमेंट पढ़ते हैं। In order to bring punctuality in the office we must provide convenience allowance to the employees, says the GM to HR head. एक जीएम और एचआर हेड के बीच की कन्वर्सेशन बताई गई है। जो जीएम है वो एचआर हेड से कहते हैं कि अगर आपको ऑफिस में पंक्चुअलिटी लानी है, यानी कि आपको ऐसा कुछ चाहिए कि जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो समय पे आएँ और काम के प्रति ईमानदार रहें, तो आपको उन्हें कन्वीनियंस अलाउंस देना होगा, यानी कि यातायात भत्ता प्रोवाइड करना होगा, यानी कि जो भी किराया लगता है उनको यहाँ से ऑफिस जाने का और वापस घर जाने का, वो उनको कंपनी को देना चाहिए। तो क्या सोच के ये बात बोली गई होगी? फर्स्ट है, allowance will not have help in increasing the punctuality. अगर जीएम को ज़रा सा भी ये लगता कि इससे कोई भी हेल्प नहीं मिलेगी तो क्या ये बात बोलते? बिल्कुल भी नहीं बोलते। तो इसका मतलब ये गलत हो गया। दूसरा है, discipline and reward goes hand in hand, यानी कि जहाँ पे डिसिप्लिन होगा वहीं पे रिवॉर्ड भी होगा। अगर आपको एक चीज़ को अकम्प्लिश करना है तो दूसरी चीज़ को पिक्चर में लाना ही होगा। तो ये बात बिल्कुल इनके दिमाग में रही होगी और तभी इन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दिया जाके। तो इसका मतलब ये सही है। तो हमारा आंसर हो गया पहला गलत दूसरा सही, यानी only assumption 2 is implicit. अगला क्वेश्चन है क्लॉक से रिलेटेड। अगर आप इस mock test की सीरीज से रियल बेनिफिट ऑब्टेन करना चाहते हैं तो सबसे पहले वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके और उसके बाद एक्सप्लेनेशन को देखिएगा, और आखिर में जब ये वीडियो कंप्लीट हो जाए तो कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करिएगा कि आपके कितने सही हुए। तो फिलहाल हम लोग इसमें आगे बढ़ते हैं। एक घड़ी में ग्यारह बज के बीस मिनट हो रहे होते हैं, इसका मतलब जो घंटे की सुई है वो 11 पे है, मिनट की सुई कहाँ पे है तो वो होगी 4 पे। अब इनके बीच में डिफरेंस कितने का है? 7 का। एक यूनिट बराबर होता है 30 के। इस वैल्यू को आपको याद रखना होता है। तो 7 यूनिट का मतलब क्या हो जाएगा? 30 सत्ते 210। अब यहाँ पे ये बताइए घंटे की सुई आगे है या फिर पीछे? तो ये आगे है क्योंकि 11 4 से बड़ा है। तो जब भी घंटे की सुई आगे होती है तो जितने भी मिनट हमारे पास होते हैं, जैसे इस केस में 20 मिनट, उसका आधा हम आंसर में ऐड कर देते हैं। तो हम 10 मिनट ऐड कर देंगे तो 210 प्लस 10 यानी 220 आ जाएगा।
अब 220 हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये एंगल 180 से बड़ा है और हमको 180 से छोटा एंगल लाना होता है। तो अगर 180 से बड़ा एंगल आता है आपके पास तो 360 में से उसको लेस कर दीजिए, ये अपने आप 180 से छोटा हो जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा 140। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से करेक्ट हो गया। एक और क्वेश्चन देखिए स्टेटमेंट पे, आपकी बार आपको आर्ग्यूमेंट के बारे में दिया हुआ है, तो ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। सबसे पहला स्टेटमेंट देखते हैं, there should be greater representation of women in peace campaign. जितनी भी शांति स्थापित करने वाली संस्थाएँ होती हैं वहाँ पे वीमेन का रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना चाहिए। क्यों बढ़ाना चाहिए? सबसे पहला argument, yes women bring sensitivity into peace mission, particularly in that field where women and child become the victims of human right violation. ऐसा बिल्कुल करना चाहिए क्योंकि ये जितने भी टाइप के मिशन होते हैं शांति वाले, उनमें वीमेन स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेंगी और काम ज़्यादा अच्छे से हो पाएगा, क्योंकि ऐसे लोगों को शांत कराना काफ़ी मुश्किल हो जाता है जो कि विक्टिम बने हुए होते हैं या फिर शिकार हो जाते हैं ह्यूमन राइट वायलेशन का। यानी अगर उनके मानवाधिकार छीन लिए जाते हैं तो उनको काफ़ी तकलीफ होती है और ऐसे लोगों का गुस्सा शांत करना अपने आप में कठिन कार्य है। अगर जो लोग खुद ही इसका शिकार हुए हैं उन्हीं के वर्ग में से कोई आके इस चीज़ को रिप्रेजेंट करने लगे तो ये काम आसान हो जाएगा, और ऐसा बिल्कुल देखने को मिलता है और ये चीज़ प्रैक्टिकली ट्रू भी है। तो पहला सही हो गया। दूसरा है, yes women in uniform work for the other women and girls as a role model. जितनी भी औरतें या फिर लड़कियां यूनिफॉर्म पहन के वहाँ पे काम करेंगी, इससे जो दूसरी लड़कियां और औरतें हैं उनका मनोबल बढ़ेगा। तो ये कहाँ की बात हो गई? सबसे पहली बात तो स्टेटमेंट में कहीं पे भी नहीं लिखा है कि यूनिफॉर्म पहन के उनको काम करना है या फिर नहीं करना, तो टॉपिक से बाहर की बात हो गई, इस वजह से ये गलत हो गया। तो यहाँ पे हमारा आंसर बनेगा पहला सही दूसरा गलत, यानी only argument one is strong, option number A. ये क्वेश्चन बताइए सभी, ये वेन डायग्राम का है। यहाँ पे एक दावत में जहाँ पे 100 लोगों को शामिल होना था, उनमें से 50 लोग मछली पसंद करते हैं, 60 लोग चिकन खाना पसंद करते हैं और इनमें से 10 ऐसे हैं जो कुछ भी खाना पसंद नहीं करते हैं। कोई तीसरी चीज़ खाना पसंद करते हैं नहीं करते हैं, हालांकि उस बारे में दिया नहीं हुआ है। आपको ऐसे लोगों की संख्या बतानी है जो कि चिकन और मछलियाँ दोनों खाते हैं। तो यहाँ पर दो टाइप के मील अवेलेबल हैं, एक आपका मछली हो गया या फिर फिश, दूसरा आपका हो गया चिकन। अब ये जो 50 लोग हैं ये फिश के नीचे लिखे जाएंगे। इसको मैंने अंदर क्यों नहीं लिखा? क्योंकि ये जो 50 लोग हैं केवल मछली वाले नहीं हैं, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि ये चिकन खाना पसंद करते हैं या नहीं। इसी तरह से ये जो 60 है इसको चिकन के नीचे लिखा जाएगा। अब ये जो 10 हैं इस पूरे दोनों सर्किल में से बाहर हो गए।
तो हमें कुल नब्बे लोगों की बात करनी है, क्योंकि यही वो लोग हैं जो कि इनमें से कुछ भी खाएँगे और बाकी दस लोग कुछ भी नहीं खाएँगे, ऐसा सवाल में दिया हुआ है। अगर आप इनको ऐड करेंगे तब आप पाएँगे 110, लेकिन खाने वाले सिर्फ 90 है ना, तो ये जो एक्स्ट्रा 20 है ये किसके कारण आया? ये इनके कारण आया जो कि मछलियाँ और चिकन दोनों खाते हैं, क्योंकि एक लोग को हम दो दो बार काउंट नहीं कर सकते ना। तो इसका मतलब आंसर आ गया 20, क्योंकि यही वो लोग हैं जो कि दोनों ही चीज़ें खाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपका रैंकिंग एंड अरेंजमेंट का है। यहाँ पे एक टिकट काउंटर में दो लोग लगे हुए हैं, अजय और विनय। ये मान लीजिए टिकट काउंटर की लाइन हो गई, आप स्ट्रेट बनाइएगा, ये थोड़ी सी स्लैंट हो गई है। ये है अजय और ये है विनय। अजय की रैंक आपको कहाँ से पता है? लेफ्ट से पता है सेवन। विनय की रैंक आपको कहाँ से पता है? राइट से पता है नाइन। अब हुआ क्या, इन दोनों ने अपनी पोजीशन इंटरचेंज कर ली, यानी ये उठ के यहाँ चले गए और विनय साहब उठ के यहाँ पे आ गए। कुर्सियाँ एक दूसरे की वहीं पे वहीं है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे हो गए विनय, यहाँ पे हो गए अजय। अब ऐसा होने से अजय की रैंक लेफ्ट से कितनी हो गई? ग्यारह हो गई। अजय की रैंक लेफ्ट से ग्यारह हो गई। ये बताइए राइट से इनकी रैंक कितनी होगी? तो राइट से इनकी रैंक वही होगी जो कि पहले विनय की थी, क्योंकि ये विनय की कुर्सी में आके बैठ चुके हैं, इसलिए उन्होंने इनकी रैंक भी ऑक्यूपाई कर ली है। तो अजय की रैंक लेफ्ट से हो गई इलेवन और राइट से हो गई नाइन। सेम बंदे की अगर आपको लेफ्ट रैंक और राइट रैंक दोनों पता है तो टोटल आसानी से निकाला जा सकता है, L plus R minus one, यानी eleven plus nine minus one, बीस में से एक गया उन्नीस। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से करेक्ट हो गया। आपको यही बताना था कि उस पर्टिकुलर लाइन में कितने लोग हैं। अगला क्वेश्चन आपका कंपाउंड इंटरेस्ट का है। सिंपल की तो कोई बात ही नहीं है। यहाँ पे एक मनी 2.25 टाइम्स हो जाती है। मान लीजिए शुरू में आपके पास सौ रुपए थे, दो साल बाद क्या हुआ कि ये 2.25 टाइम्स हो गए, यानी कि दो सौ पच्चीस रुपए में कन्वर्ट हो गए। किस हिसाब से कन्वर्ट हुए ये चीज़ आपको बतानी है। तो इसका तरीका ये होता है कि आप इधर का और इधर का स्क्वायर रूट ले लीजिए और परसेंटेज निकाल लीजिए। इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा दस। अगर यहाँ पे तीन साल होता तो क्यूब रूट लेते, लेकिन अभी हम स्क्वायर रूट लेंगे तो ये दस हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा। अब डिफरेंस कितने का है? पाँच का। कितने पे? दस पे। तो ये आ जाएगा वन बाई टू, जिसका मतलब होता है फिफ्टी परसेंट। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से करेक्ट होगा। ये क्वेश्चन बताइए सभी, एवरेज का ये क्वेश्चन है या फिर आप इसे वेटेड एवरेज का भी कह सकते हैं। तीन ग्रुप आपके पास में है, ए बी सी और तीसरा है ओवरऑल, यानी इसमें तीनों के स्टूडेंट उठा के हमने मर्ज कर दिए।
अब इनमें कुछ स्टूडेंट होंगे और कुछ होंगे उनके एवरेज मार्क्स। सबसे पहले हम एवरेज मार्क्स को लिख लेते हैं। ए वालों ने कितने पाए? 70। बी के एवरेज मार्क्स हैं 60। सी के आपको पता नहीं है, इनफैक्ट निकालना भी आपको यही है। ए में कितने स्टूडेंट हैं? 40, बी में 50, सी में 70। ओवरऑल कितने स्टूडेंट हैं? ओवरऑल हो जाएंगे 70 प्लस 50 प्लस 40, सात पाँच बारह चार सोलह यानी 160। ओवरऑल एवरेज क्या है? 80 है। अब आप निकाल सकते हैं आसानी से, लेकिन ये जो नंबर है 40, 50, 70 और 160, ये आपकी कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे। तो वेटेड एवरेज की ये प्रॉपर्टी होती है कि चाहे आप नंबर को लेके सॉल्व कर लें, चाहे आप इनके रेशियो को लेके सॉल्व कर लें, आंसर सेम आएगा। तो इनका रेशियो निकाल लेते हैं। 10 से काटेंगे तो सारे ज़ीरो आपस में कट जाएंगे, ये 4 बचेगा, ये 5 बचेगा, ये 7 और ये 16 बचेगा। अब थोड़ी सी आसानी हो जाएगी कैलकुलेशन करने में। इसको आपस में मल्टीप्लाई करिए, क्योंकि एवरेज का मतलब होता है हर एक को कितने मिले, और हर एक को मिले 70, एक ही हम बात कर रहे हैं, और ऐसे ऐसे 4 स्टूडेंट हैं रेशियो के हिसाब से। तो ये हो जाएगा सेवेंटी फोर ज़ा टू एट्टी, ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव ज़ा थ्री हंड्रेड, इसी तरीके से, और ये x into seven seven x, और ये हो जाएगा अस्सी गुणे में सोलह यानी अस्सी दहम आठ सौ प्लस एट एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, बारह सौ अस्सी, वन टू एट जीरो ये आ जाएगा। तीन सौ और दो सौ अस्सी, पाँच सौ अस्सी प्लस सेवन एक्स बराबर बारह सौ अस्सी, ये उधर जाके लेस हो जाएगा तो सेवन एक्स बराबर बारह सौ अस्सी माइनस पाँच सौ अस्सी यानी सात सौ, तो एक्स की प्लेस पे आ जाएगा सौ। हमको यही बताना था कि सी के एवरेज मार्क्स क्या हैं, तो वो सौ हैं, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का है। आप इसे मिक्सचर एंड एलिगेशन का भी ले सकते हैं, इसमें मेथड ऑफ एलिगेशन लगेगा, आप पढ़ के अटेम्प्ट करके देख लीजिए, लगेगा ही लगेगा। क्यों? क्योंकि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस को नौ घंटे में ट्रैवल किया गया और उसको दो तरीके से किया गया। अगर आप पैदल चलने की बात करें तो स्पीड चार की रहती है, और अगर आप पैदल ना चल के साइकिल पे चलने लग जाएं तो स्पीड हो जाती है नाइन। ओवरऑल स्पीड क्या है? सिक्सटी वन बाई नाइन, क्योंकि स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो बस तीन चीज़ें आपको एक जैसे मिल गई, अब आप आसानी से लगा सकते हैं। ऐसे लेस करने जाएंगे तो टाइम लगेगा। ऐसा करते हैं, इस नाइन की वजह से प्रॉब्लम हो रही है ना, इसको सब सब में मल्टीप्लाई करा देते हैं, ये कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा एट्टी वन, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, ओवरऑल हो जाएगा सिक्सटी वन, ये हो जाएगा बीस, इसके डिफरेंस को हमने यहाँ लिख दिया और इसके डिफरेंस को यहाँ लिखेंगे, ये हो जाएगा पच्चीस। चार, सॉरी पाँच से काटेंगे चार बार में जाएगा और पाँच से काटेंगे पाँच बार में जाएगा।
ये फुट के लिए है और ये है बाइसिकल के लिए। आपको ये बताना है कि फुट द्वारा कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया गया। तो ये रहा डिस्टेंस का रेशियो, फुट द्वारा इतना ट्रेवल किया गया चार, तो या तो आंसर चार होगा या फिर उसका कोई ना कोई मल्टीपल। तो चार का मल्टीपल जो भी है वही आंसर हो जाएगा। चौदह नहीं होगा, वो नहीं कटता चार से, पंद्रह भी नहीं कटता, सोलह हो सकता है, सत्रह नहीं कटता, इसलिए सोलह डेफिनेटली हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से करेक्ट है। ये क्वेश्चन ट्राई करिए, ये परसेंटेज का बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आप इसे कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके आने वाले exam के लिए। यहाँ पे एक आर्चर होता है, यानी कि निशानेबाज। अब उसकी प्रोबेबिलिटी दी गई है कि अगर वातावरण में हवा चले तो उसके निशाने की जो एक्यूरेसी है वो कम हो जाती है, बीस परसेंट कम हो जाती है। तो इसका मतलब रह कितनी जाती है, एट्टी परसेंट। और होता ये है कि उस सिचुएशन में जब हवा चल रही होती है तो हर साढ़े तीन सौ में से वो वन नाइन्टी सिक्स निशाने करेक्ट मारता है। तो अस्सी परसेंट का मतलब ये है, आपको बताना ये है कि ढाई सौ निशानों के हिसाब से उसकी मारक क्षमता क्या होगी नॉर्मल कंडीशंस में, यानी कि जब हवा नहीं चल रही होगी। तो ये बताइए, जब हवा नहीं चल रही होगी तब उसकी एक्यूरेसी क्या होगी, हंड्रेड परसेंट। तो अस्सी परसेंट का मतलब ये है, तो एक परसेंट का मतलब क्या हो गया, one ninety six by three fifty divide by eighty. Hundred percent का मतलब दोनों तरफ सौ से मल्टीप्लाई करा दीजिए। लेकिन ये जो आंसर आएगा ये साढ़े तीन सौ के हिसाब से आएगा, आपको टू फिफ्टी के हिसाब से निकालना है, तो टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई करा लीजिए। अब सॉल्व करिए, आंसर तुरंत आपको मिलेगा। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, इस वाले ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो कैंसिल हो गया। उसके बाद सात से इसको कैंसिल करते हैं तो पैंतीस पाँच बार में चला जाएगा, सात दूनी चौदह, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, पाँच ने इसको पाँच बार में काट दिया। उसके बाद फोर टू ज़ा फोर सेवन ज़ा, उसके बाद टू फाइव ज़ा, ये हो गया पच्चीस और ये हो गया सात, तो पच्चीस गुणे सात कितना होता है, वन सेवेंटी फाइव। तो वो ढाई सौ में से वन सेवेंटी फाइव निशाने करेक्ट मारेगा नॉर्मल कंडीशन में। तो हमारा आंसर आ गया सी। उसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ये क्वेश्चन है। आपको वाई इंटरसेप्ट निकालनी है उस लाइन की जो कि इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने से बनेगी। तो सबसे पहले हमको पता होनी चाहिए कि इन पॉइंट को ज्वाइन करने से इक्वेशन क्या बनेगी। वो बनेगी y minus y one times of m, in fact is equal to m times of x minus x one, जहाँ पे m क्या होता है, m होता है y two minus y one divide by x two minus x one.
Y minus Y one, मान लीजिए एक्स वन वाई वन ये है तो वाई वन हो गया तीन, y two minus y one यानी पाँच में से तीन गया तो दो बचा। उसके बाद में divide by x two minus x one यानी तीन में से एक गया तो दो बचा, दो बटे दो यानी एक, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। एक्स माइनस एक्स वन का मतलब क्या है, एक्स माइनस वन। अब एक काम करेंगे, तीन को वहाँ भेजेंगे, क्यों भेजेंगे बता रहा हूँ। X minus one plus three, क्योंकि तीन जो है माइनस में था, उधर भेजा तो प्लस में हो गया। Y is equal to x plus two. अब इस इक्वेशन को कंपेयर करिए आप, y is equal to m x plus c, तो आप देखेंगे m यहाँ पे वन हो जाएगा क्योंकि x के साथ वन मल्टीप्लाइड है, और c के प्लेस पे दो आ जाएगा। C को ही तो y इंटरसेप्ट कहते हैं, तो हमारा आंसर आ गया दो, ऑप्शन नंबर सी।